सबसे पहली बात आपको जानना है कि पूर्वोत्तर होता क्या है। पूर्वोत्तर के बारे में बात करेंगे हम। तो देखो ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एक तो पूर्व जमा उत्तर, और इस तरीके से हम बोलते हैं पूर्वोत्तर। ये कॉन्सेप्ट आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। पूर्वोत्तर में भी हम देखेंगे जिस तरीके से पंजाब में और जम्मू कश्मीर में शांति स्थापित नहीं हो पाई, ऐसे ही पूर्वोत्तर में कई ऐसे राज्य हैं जहां पर आंदोलन आज भी जारी है और वो भी बार-बार अलगाववाद की डिमांड करते हैं। उनका कहना है कि हमारे लिए जो स्वायत्तता दी गई है वो स्वायत्तता पर्याप्त नहीं है। अभी आपको मैंने पहले की क्लास में समझा रखा है स्वायत्तता का मतलब होता क्या है। स्वायत्तता का मतलब क्या होता है भाई? विशेष अधिकार। क्या होता है स्वायत्तता का मतलब? विशेष अधिकार। ये जो विशेष अधिकार इनको मिला है, ये इनका कहना है कि ये हमारे लिए इनफ नहीं है, ये हमारे लिए सफिशिएंट नहीं है, हमें और चाहिए। सबसे पहली बात, क्वेश्चन यहाँ से बनेगा आपसे सात बहनें, या तो सात बहनें लिखाएगा या सात भगिनी लिखाएगा। ये इंग्लिश में आप देखोगे सेवन सिस्टर लिखा होगा, तो आप लोग समझ जाएंगे सेवन सिस्टर का मतलब जो आप सभी के, अ, नॉर्थ ईस्ट के, है ना, या फिर उत्तर पूर्व कह लो, उत्तर पूर्व के सात राज्य जो है इनको क्या कहा जाता है, इनको ही सात बहनें कहा जाता है। अब आपके मन में डाउट आ जाएगा कौन कौन से सात बहनें, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप सबसे पहले ऊपर की तरफ से याद करोगे, सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश, फिर इसके बाद में नागालैंड, फिर इसके बाद में यहाँ पर आप सभी का मणिपुर, फिर मिजोरम, देखो चार हो गए, फिर त्रिपुरा, फिर ये असम, है ना, और एक मेघालय, सात हो गई है ना। और ये यहाँ पर सिक्किम है, इसे सेवन सिस्टर से अलग रखा जाता है, ध्यान रखना है आप सभी को। पहले नंबर पर अरुणाचल प्रदेश, दूसरे नंबर पर नागालैंड, तीसरे नंबर पर मणिपुर, चौथे नंबर पर मिजोरम, पांचवें नंबर पर त्रिपुरा, छठे नंबर पर मेघालय और सातवें नंबर पर असम। आपसे पूछा जाए कि उत्तर पूर्व में सबसे बड़े राज्य का नाम बताओ, तो आपको क्या रखना है, असम। आपसे दो तीन क्वेश्चन यहाँ से और भी जबरदस्त पूछे जाते हैं, जिसका उत्तर आपको पूरी किताब में नहीं मिलेगा, लेकिन आपसे बार बार पेपर में पूछे जाते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि उस देश का नाम बताइए जिससे भारत की सबसे बड़ी सीमा साझा होती है, यानी भारत ऐसा कौन सा देश है जिससे अपनी सबसे बड़ी बॉर्डर शेयर करता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा बांग्लादेश। बांग्लादेश पांच स्टेट इससे बॉर्डर शेयर करते हैं और ये नॉर्थ ईस्ट का ही क्वेश्चन है, तो पूछा जाएगा। दूसरी बात, सबसे बड़ा स्टेट कौन सा है नॉर्थ ईस्ट में, तो असम। पहले भी सबसे बड़ा स्टेट असम ही था। जब भारत बना था यानी 1947 में नॉर्थ ईस्ट में केवल दो ही स्टेट थे, उसमें सबसे बड़ा स्टेट असम था। आज भी वर्तमान समय में सबसे बड़ा जो स्टेट है वो कौन सा है, असम ही है। तो यहाँ पर सेवन सिस्टर्स कौन कौन से थे आपको पता चल गया, कौन कौन से स्टेट आते हैं इसके अंदर। अब यहाँ पर ध्यान रखना है आप सभी को इसके बारे में। सबसे पहली बात तो यहाँ का जो कल्चर, यहाँ की जो संस्कृति है वो पूरे एंटायर देश, हमारा जो पूरा कंट्री है उससे पूरी तरीके से अलग है। यहाँ पर हम देखते हैं बौद्धिज्म को अधिकतर लोग फॉलो करने वाले हैं। प्राकृतिक संसाधन यहाँ पर बहुत ज्यादा है और प्राकृतिक संसाधन के साथ साथ यहाँ पर आप देखोगे ये आपको दिख रहा है 22 किलोमीटर की लंबी पतली सी एक राहदारी इस पूरे क्षेत्र को जोड़ती है। अब बोलोगे ये तो मेरे को समझ ही नहीं आया ये क्या कह रहा है, तो आप देखोगे यहाँ पर।
आप जब इंडिया का मैप देखोगे तो ये जो 22 किलोमीटर की पतली राहदारी, यानी ये जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र क्या करता है, इस पूरे के पूरे, इस पूरे क्षेत्र को जोड़ के रखता है। आपको मैं बता दूँ, भारत ने जब चाइना से हम वॉर हारे, उसके बाद भारत ने सबसे ज़्यादा अगर सुरक्षित किसी प्लेस को बनाया है तो इस प्लेस को, क्योंकि चाइना बार बार कोशिश करता है, जिस दिन वो इस क्षेत्र को जीत गया, समझ लेना ये सारे के सारे स्टेट जो है वो हमारे यहाँ से चले जाएँगे। क्योंकि यहाँ के लोग बार बार आंदोलन करते हैं, सुरक्षा की बात करते हैं, स्वायत्तता की बात करते हैं, कहते हैं कि भारत हमारे साथ पूरी तरीके से भेदभाव करता है, ना हमारे लिए बड़ी बड़ी योजनाएँ चलाई जाती है, ना ही हमारे संसाधनों का हम अच्छे से दोहन कर पा रहे हैं। केवल गटका गटका के बारे में अभी बात करेंगे, रुक जाओ। ये अगर चीन अटैक कर देगा तो चीन से मिल सकते हैं, क्योंकि इनके पास इतनी सुरक्षा की व्यवस्था नहीं है। हमारी भारत सरकार तो सुरक्षा करती है, राज्य सरकार जो है ना, इनकी जितनी भी राज्य है, इनकी स्टेट्स है इनके पास इतनी पावर ही नहीं है। जैसे दिल्ली है, दिल्ली में भाई दिल्ली कैंट है, दिल्ली को देखोगे आप थोड़ी थोड़ी देर दूरी में आपको या तो पुलिस लाइन या सुरक्षा व्यवस्था आपको नॉर्थ के जगहों पर बहुत ज़्यादा मिलेगी, लेकिन यहाँ पर ये पर्वतीय इलाका है जिसकी वजह से ना तो अच्छी सुरक्षा व्यवस्था है यहाँ पर। पानी तो मिल जाता है, खैर आपको पता है यहाँ पर जो मेघालय है, आपको पता है दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश होती है यहाँ पर मेघालय में, क्योंकि नाम ही इसका मेघ जमा आलय है, मेघ यानी बादल, आलय मतलब स्थान, एक ऐसा स्थान जहाँ पर दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। आपको पता है मानसीन राम, इसके बारे में आपने पढ़ रखा है छोटी क्लासेस में। तो यहाँ पर आपने ये देखा कि ये जो 22 किलोमीटर की पतली सी राहदार ये किस तरीके से इसको जोड़ती है। इसके बाद में नॉर्थ ईस्ट जो है हमारा, ये कुछ देशों से बॉर्डर शेयर करता है, जैसे चीन से भी करता है, म्यांमार से भी करता है, बांग्लादेश से भी करता है, और साथ ही साथ में यहाँ पर देखोगे तो इधर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट बन जाएगा एक कॉन्सेप्ट और। देखो चीन से यहाँ पर बॉर्डर शेयर करेगा, ये इंडिया का बॉर्डर है, ये भूटान है, भूटान उसमें नहीं लिखा था, मैं आपको बता दूँ भूटान भी है। इसके बाद में ये म्यांमार है और ये बांग्लादेश। इन चार देशों से यहाँ के स्टेट क्या कर रहे हैं, बाउंड्री शेयर कर रहे हैं। एक और क्वेश्चन आता है आपसे, वर्मा लिखा जाएगा, या आपसे पूछेगा किस देश का नाम है, तो म्यांमार का नाम है। आपसे क्या का नाम है, अरुणाचल प्रदेश का भी पूरा पुराना नाम पूछा जाता है, तो अरुणाचल प्रदेश का ही पुराना नाम नेफा है। क्या है? नेफा। आपसे अगर पूछा जाए कि अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम बताइए तो आप क्या बोलोगे? नेफा। ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपसे पेपर में पूछता है। अभी केवल मैं छोटे छोटे क्वेश्चन आप लोगों को बता रहा हूँ, बाकी हम अभी बड़े क्वेश्चनों की भी बात करेंगे। तो किन किन देशों से यहाँ के इलाके सीमा साझा करते हैं आपको ये भी पता चल गया। इसके साथ साथ अगर हम देखेंगे हमारा यही हिस्सा जो ऐसा है, अगर आप वर्ल्ड का मैप देखोगे तो आपको पता चलेगा, अगर हम इधर की इधर की एशिया से जुड़ना चाहते हैं, जैसे म्यांमार हो गया, सिंगापुर हो गया, थाईलैंड हो गया, मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, तो ये ही क्षेत्र जो है हमारा इनसे स्थल में जुड़ता है, क्योंकि यहाँ तो पूरा समुद्र है, नीचे बंगाल की खाड़ी अगर आप मैप में देखोगे तो।
ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका, है ना, अंडमान निकोबार, ऐसे स्थल हमको वहाँ पर मिलेंगे, बाकी हमें और कोई यहाँ पर नहीं मिलेगा। अच्छा, यहाँ पर अब नॉर्थ ईस्ट के बारे में आपने कहा कि जैसे पंजाब में प्रॉब्लम है स्वायत्तता की, पंजाब बार बार अलगाववाद की डिमांड करता है, ठीक उसी प्रकार से जम्मू कश्मीर में होती है। नॉर्थ ईस्ट में क्या होता है, नॉर्थ ईस्ट के बारे में तो आज तक हमने सुना ही नहीं। नॉर्थ ईस्ट इसलिए भी गुस्सा होता है क्योंकि इनके साथ भेदभाव होता है। ये इनका कहना है ना तो हमारी कोई खबरें जल्दी देखने को मिलती है, क्या यहाँ पर कोई क्राइम नहीं होता। अभी आपने कुछ दिनों पहले मणिपुर में देखा था, मणिपुर की घटना बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, जिसमें महिलाओं को जो था वो क्या किया गया था, नेक रूप में क्या किया गया था, उसे पूरा वीडियो वायरल हुआ था, उसे दौड़ाया जा रहा था।
हाँ। दौड़ाया गया था।
तो ये काफ़ी दुखद घटना है और इन लोगों के साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव होता है, ऐसा ये कहते हैं। इस वजह से ये लोग बार बार ही अलगाववाद की डिमांड करते हैं। देखो प्रॉब्लम कैसे शुरू हुई, 1947 में हमारा देश आज़ाद होता है और इनमें से कुछ ऐसे स्थान हैं जिनका कहना है कि हम पर कभी अंग्रेजों ने राज ही नहीं किया, हम अंग्रेजों के कभी हिस्सा ही नहीं थे, तो हम भारत के साथ क्यों जुड़े, हम भारत के साथ क्या करेंगे, नहीं जुड़ेंगे, क्योंकि हम अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने हम पे कभी शासन ही नहीं किया, इसीलिए हम अंग्रेजों के साथ रहेंगे नहीं। जैसे कई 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 क्षेत्र हैं, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय, भाई ये तीनों क्षेत्र जो है खासी पहाड़ी वाला क्षेत्र है। आप बोलोगे ये नाम कैसा है, गारो और खासी पर्वतीय इलाका है जिसमें तीन इलाके हैं। ये त्रिपुरा भी उसी में आता है, मणिपुर भी उसमें आता है और मेघालय भी इसी में आता है। पहले यहाँ पर अलग अलग देसी रियासतें थी, लेकिन आज़ादी के बाद में आज़ादी के बाद में हम देखते हैं कि इसे क्या कर लिया गया, उत्तर पूर्व में मिला दिया गया। मणिपुर की समस्या आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ी थी और मणिपुर में आपने क्या देखा था कि मणिपुर के जो राजा थे बौद्ध चंद सिंह, उनका क्या कहना था कि उनका ये कहना था कि हम तो कभी जम्मू, हम तो कभी इंडिया का पार्ट ही नहीं रहे, हम इंडिया में क्यों शामिल होंगे। तो पूर्वोत्तर का जो पूरा इलाका है यहाँ पर राजनीतिक पुनर्गठन किया गया। राजनीतिक पुनर्गठन करने का मतलब है पहले ये इंडिया में नहीं थे, लेकिन तब भी इनकी सीमाओं को बदलकर इसे भारत के साथ क्या किया गया, जोड़ा गया। अब यहाँ पर अलगाववाद के बहुत ज्यादा आंदोलन होते हैं और ये इंपॉर्टेंट अब जो मैं बताऊंगा आपसे पेपर में बहुत मुश्किल क्वेश्चन होता है और ये आपसे मैप के लिए पूछा जाता है। आपसे पेपर में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि उन्नीस में कौन सा राज्य बना, आप बोलोगे उन्नीस सौ तिरसठ में तो कई राज्य बने, लेकिन आपको मैप में याद भी होना चाहिए कि नागालैंड की क्या है स्थिति है, क्योंकि भारत के मैप में नॉर्थ ईस्ट के मैप को बच्चे बहुत मुश्किल से याद कर पाते हैं, लेकिन आपको याद करना होगा नागालैंड जो है ये कब एक नया राज्य बना, 1963 में। मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय ये तीनों कब बने, ये तीनों के तीनों बने आप लोगों के 1972 में। ये तीनों के तीनों कब बने तो आप बोलोगे 1972 में। अब देखो आपको मैप में लोकेशन याद होनी चाहिए, मणिपुर का है, त्रिपुरा का है, मेघालय। सबसे पहले मैंने ऊपर आपको अरुणाचल प्रदेश बताया, फिर नागालैंड बताया, फिर आपको मणिपुर बताया, और उसके बाद में मेघालय इस तरफ़ था, त्रिपुरा आपने इस तरफ़ कोने में देखा। तो आपने, आपको ये सारे के सारे जो स्टेट की पोजीशन है ये आपको याद होनी चाहिए, ताकि आपसे अगर ऐसे टिक करके आ जाए या ए लिखा आ जाए तो आपको याद होना चाहिए कि भाई ये जो नागालैंड के ठीक नीचे है वो क्या है, मणिपुर है आपका। तो ये आपको मैप में याद भी होना चाहिए, क्योंकि लिखा आएगा 1972 में कौन सा नया स्टेट बना, तो तीन तीन स्टेट बने। पोजीशन याद नहीं होगी, स्थिति याद नहीं होगी तो आप गलत टिक कर दोगे। इसके अलावा मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, ये दोनों कब बने, 1987 में, ठीक है। तो आपको इनकी स्थिति भी याद रहनी चाहिए। इसके बाद में 47 के बाद में अगर हम देखें, जो पूरा पूर्व उत्तर का भारत है ये पूरी तरीके से देश से अलग थलग हो गया। अलग थलग क्यों हो गया? क्योंकि इनका कल्चर अलग था, यहाँ पर संसाधन कम थे और यहाँ पर सबसे ज्यादा अलगाववाद के आंदोलन थे। ये बिल्कुल बाहरी इंटरफेयर का विरोध करते थे। मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आपने मैप में भी देखा बांग्लादेश की सीमा इनसे मिलती है। दो जगह के मुस्लिम, एक तो बांग्लादेश के मुस्लिम यहाँ पर जबरदस्ती घुसते हैं पहले यहाँ के, दूसरा म्यांमार, यहाँ के रोहिंग्या मुस्लिम जो है वो यहाँ के घुसने की कोशिश करते हैं। तो इंडिया में शरणार्थी की समस्या हो गई। और इंडिया में सबसे बड़ी बात क्या है कि जितने स्टेट आप पढ़ रहे हो ना, जितने स्टेट सुन रहे हो, इन सभी स्टेटों में जो यहाँ के खुद के लोग हैं वही क्या बन गए, अल्पसंख्यक। अल्पसंख्यक का मतलब क्या होता है? अल्पसंख्यक कम लोगों को कहते हैं। बाहर के लोगों की जनसंख्या ज्यादा हो गई और खुद के लोगों की कम। बोलोगे भैया इससे तो बड़ी प्रॉब्लम होगी, बिल्कुल बड़ी प्रॉब्लम होगी। इसमें इसमें क्या प्रॉब्लम हुई? सबसे पहली प्रॉब्लम हमें ये देखने को मिलता है कि यहाँ पर जो लोग थे रोजगार की उनको समस्या होने लगी, यहाँ के लोगों को रोजगार के अलावा आवास की समस्या होने लगी, संसाधनों की समस्या होने लगी। ये सारी की सारी समस्या हमें यहाँ पर लगातार देखने को मिलने लगी और इसकी वजह से ही, इसकी वजह से ही यहाँ पर अलगाववाद के क्या होने लगे, आंदोलन होने लगे। देखो यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि भाई पड़ोसी राज्यों से, पड़ोसी देशों से आने वाले शरणार्थियों के कारण यहाँ पर जनसंख्या की संरचना में बदलाव आ गया। जनसंख्या की संरचना में बदलाव क्या आया, जो यहाँ के खुद के लोग थे वो कम संख्या में हो गए। अभी देखो आगे देखने को आपको मिल भी जाएगा। यहाँ पर बताया गया है कि भाई ये जो यहाँ के लोग थे उन लोगों ने बाहरी लोगों का क्या किया, विरोध किया, जो बाहर से लोग आ रहे थे। और ये सबसे बड़ा कारण रहा इनके अलगाववाद का। इनका कहना था कि हमारे यहाँ पर जो संसाधन है उन संसाधनों का हम क्या नहीं कर पा रहे, उपयोग नहीं, नहीं कर पा रहे। और साथ ही साथ में उत्तर पूर्व के जो राज्य है हमारे, इन सभी राज्यों में अलगाववादी आंदोलन बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे। 1970 के दशक से ही हम देखते हैं बहुत सारे आंदोलन हुए, 1980 के दशक में भी आंदोलन हुए। अब ये आंदोलन क्यों हो रहे हैं? जैसे मैं आप बता दूं, यहाँ की कुछ एथिक्स है, एथिक्स का मतलब समझते हो, यहाँ की कुछ ट्राइब्स हैं, यहाँ की कुछ जनजातियां हैं, यहाँ की क्या है, कुछ जनजातियां हैं। इन जनजातियों ने क्या किया, यहाँ पर आंदोलन करना शुरू कर दिया। अब बोलोगे ये कौन कौन सी, जैसे गारो जाति है, है ना, हाँ, इसके अलावा असम में एक यहाँ पर नागा जाति है, बोडो जाति है, बोडो, हाँ ये जातियों के, ये उनकी कुछ जनजातियों के नाम है। ये जनजाति आप कॉलेज में आओगे ना फ़र्स्ट ईयर में अगले साल ही, तो आप पढ़ोगे इनके बारे में भी कि किस प्रकार से बिल्कुल डिटेल से पढ़ाया जाएगा कि बोडो लोगों ने आंदोलन क्यों किया, नागा लोगों ने आंदोलन क्यों किया, गारो लोगों ने आंदोलन, गारो खासी वाला पर्वतीय इलाका पढ़ा ना अपने, तो इन लोगों ने आंदोलन किया। हाँ ज्योग्राफी में भी जो आपने पढ़ रखा है। तो यहाँ पर अभी स्वायत्तता की मांग क्यों कर रहे हैं? सबसे पहली बात तो देखो क्या है, आज़ादी के वक्त मणिपुर में आपने देखा था मणिपुर भारत के अंदर शामिल ही नहीं हो रहा था, तो मणिपुर साथ ही साथ त्रिपुरा, अगर इन दोनों राज्यों को अगर हम छोड़ दें तो ये पूरा का पूरा इलाका क्या कहलाता था? असम। मणिपुर को क्या किया गया था? स्वायत्तता दे दी थी आज़ादी के समय में ही, मणिपुर को स्वायत्तता दे दी। असम के अंदर ही एक अलग अलग ही जगह की तरह इसको स्वायत्तता दे दी। त्रिपुरा एक अलग था और बाकी पूरा इलाका क्या कहलाता था? असम। यहाँ के लोगों ने आंदोलन क्यों किया? अब आपके मन में सवाल आएगा कि यहाँ के लोगों ने आंदोलन क्यों किया? क्योंकि असम की जो वहाँ की सरकार थी ना, असम की सरकार उन लोगों पर असमी भाषा थोप रही थी। उन लोगों के ऊपर क्या कर रही थी? असमी भाषा थोप रही थी। अब देखो आपने देखा कि कोई अरुणाचल प्रदेश वाला भी है, कोई नागालैंड वाला भी है, कोई मणिपुर भी है, कोई मिजोरम भी है। देखो केवल दो, त्रिपुरा को छोड़ दे, अगर इसको छोड़ दे और असम, ये पूरा का पूरा इलाका, जो ये पूरा इलाका देख रहे हो आप, ये पूरा असम ही था पहले, पूरा का पूरा। मणिपुर को क्या कर रखा था? मणिपुर को स्वायत्तता दे रखी थी, इसको कुछ इस तरीके से स्वायत्तता दे दी अंदर ही, ये मणिपुर बन गया, इसको स्वायत्तता दे दी। लेकिन पूरा का पूरा जो इलाका था ये पूरा असम कहलाता था। और यहाँ पर जो जैसे फॉर एग्जांपल मेघालय के वो असमी भाषा नहीं जानते, नागालैंड के वो असमी भाषा नहीं जानते, तो उनको इस बात से दिक्कत थी कि हम पे असमी भाषा क्यों थोपी जा रही है, है ना। असमी भाषा जो उन पे लाद रहे थे, इसके खिलाफ इन्होंने पहले सबसे पहले विरोध किया, वहां पर दंगे भी हुए और बहुत सारे कुछ असम के अंदर ही हम देखते हैं कि भाई नेता निकल के आ गए जो इन आंदोलनों की अगुवाई कर रहे थे और उनका कहना था कि हमें असम से अलग होना है, हम असम के साथ नहीं रहेंगे क्योंकि असम हम पे असमी भाषा थोप रहे हैं। जैसे यहाँ पर इन लोगों ने जो आंदोलन कर रहे थे, इन्होंने एक अलग गुट भी बना दिया जिसका नाम रखा था इन्होंने Eastern India Tribal Union. Eastern India Tribal Union इन्होंने एक संगठन भी बना दिया और ये संगठन क्या कर रहा था, असमी भाषा जो थोपी जा रही थी उसका विरोध किया था। हाँ, और आगे चलकर 1960 में एक बड़ा इन्होंने संगठन बना लिया जिसका नाम था ऑल पार्टी हिल्स कॉन्फ्रेंस। यानी ये जो संगठन था ये कन्वर्ट कर लिया ऑल पार्टी हिल्स कॉन्फ्रेंस, इस नाम का इन्होंने क्या कर लिया, अपना एक अलग से राजनीतिक पार्टी भी कह सकते हो, ये बना ली इन संगठन के रूप में। इन नेताओं की क्या डिमांड थी कि भाई असम से अब हमें अलग रहना है, अलग राज्य हमें बनाना है असम से होकर। आखिरकार इसका रीजन भी था क्योंकि असम की जो सरकार थी इनके सारे संसाधनों को यूज कर रही थी, इनकी जो खुद की जाति थी वो उन संसाधनों का यूज नहीं कर पाती थी। इसीलिए जनजाति जो अलग अलग जनजाति थी जो असम से अलग होना चाहती थी, और केंद्र सरकार ने क्या किया, आगे चलकर असम को बांटा। सबसे पहले मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश ये बनाए। आपने देखा था उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में दो राज्य बने थे। 1963 में आपने देखा था नागालैंड बना था, है ना।
इस तरीके से आगे चलकर त्रिपुरा और मणिपुर भी बनाया गया। इस तरीके से 1972 में अगर आप देखोगे तो पूर्वोत्तर का पुनर्गठन हो गया, यानी उन्नीस सौ बहत्तर में तीन राज्य बन गए थे। कितने राज्य? तीन राज्य अभी आपने ऊपर देखा था। बाकी जो आपने फ़र्स्ट चैप्टर भी पढ़ा था, उसके अंदर भी लास्ट में आपने ये पढ़ रखा है कि कौन से स्टेट कब बने थे। तो मैंने आपको राज्य पुनर्गठन आयोग वाला कॉन्सेप्ट पढ़ाया था एसआरसी वाला कॉन्सेप्ट पढ़ाया था। स्टेट रिकंस्ट्रक्ट कमीशन कौन सा स्टेट किस समय बना? जैसे मैंने आपको ये भी बताया था कि पंजाब से हरियाणा और हिमाचल प्रदेश कब अलग हुए, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड अलग कब हुआ, बिहार से झारखंड कब अलग हुआ, आपको ये सब पढ़ाया गया है पहले भी। तो यहाँ पर बताया भी गया है कि स्वायत्ता की आंदोलन कौन कौन सी जनजाति कर रही थी। जैसे उदाहरण के लिए बताया गया असम में बोडो लोग, है ना, बोडो, करबी, है ना, दिमसा, ऐसे बहुत सारे समुदाय थे। बहुत सारे का मतलब और भी, सबका नाम नहीं लिखा गया है, मैंने आपको कुछ और भी बताया। इन सब का कहना था कि हम अपनी, हम अपने जनमत के आधार पर अपना राज्य बनाएँगे, हमारी जो भी, हमारी जो भी कम्युनिटी है हम उन कम्युनिटी को एक साथ इकट्ठा करेंगे और हम अपना अलग से राज्य बनाना चाहते हैं। इनका ये कहना था। और इन्होंने कई आंदोलन करे, इस आंदोलन के विरुद्ध में कई कार्रवाई भी हुई, कई दफ़ा ऐसा भी हुआ कि कई लोग घायल भी हुए, कई लोगों को जेल में भी डाला गया, लेकिन ये आंदोलन लगातार चलते रहे, निरंतर लगातार चलते रहे। और मैं बता दूं आप सभी को, पंजाब तो आज नॉर्मली आपको दिख रहा है, पंजाबी लोग नॉर्मली रह रहे हैं, ऐसा नहीं हो रहा कि आंदोलन हो रहा है, क्योंकि आजकल मास मीडिया कितना तेज हो चुका है, हमारा जो जनसंचार है कितना तेज हो चुका है, कहीं पर छोटी सी भी घटना घटती है जल्दी से खबर आ जाती है। लेकिन अब वैसा आंदोलन नहीं हो रहा। लेकिन मैं आपको बता दूं जो नॉर्थ ईस्ट है यहाँ पर आज भी आंदोलन हो रहा है। नागालैंड के बारे में पता है आप लोगों को? मैं आपको इस चैप्टर में बहुत सरप्राइज करूंगा। नागालैंड डायरेक्टली कहता है हम तो इंडिया का पार्ट है ही नहीं, उसका अलग से झंडा भी है। मैं आपको चैप्टर के लास्ट में उसका झंडा भी दिखाऊंगा। उसने अपना झंडा तक बना दिया, उसने अपना झंडा तक, हाँ, वो कहता है हम इंडिया के पार्ट ही नहीं है, और वो मानते भी नहीं है।
ब्लू कलर का
बहुत ज़्यादा संघर्ष होता है। आप देखना कभी भी नागालैंड की खबर आपको न्यूज़ में नहीं मिलेगी, मुश्किल से आपको नॉर्थ ईस्ट की किसी स्टेट की जल्दी देखने की खबर नहीं मिलेगी। असम की मिल जाती है बहुत बार देखने को, और जगहों की जल्दी नहीं मिलती। देखो अब यहाँ पर अलगाववादी आंदोलन कैसे शुरू हुए। अब ये लाल डेंगा आपको दिख रहा है। अब भारत की राजनीति को भी देखोगे कि भारत के राजनेता कितने हरामी रहे। आप लोग बोलोगे कि भैया हमारे देश के नेता सिर्फ एक ही चीज चाहते हैं, हम सत्ता में रहें, हमारा मेन मकसद यही है, मेन मकसद इनका यही है। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, स्वायत्ता की जो आंदोलन हुए, पहले आंदोलन क्यों हुए, असमी भाषा थोपी जा रही थी, लेकिन फिर इनकी डिमांड क्या हो गई आगे, नहीं हमें तो असम से भी अलग होना है। अब तीसरी डिमांड देखो क्या होगी। तीसरी डिमांड इनकी यह है कि जो बाहरी लोग आए हैं उन बाहरी लोगों को क्या किया जाए, देश से बाहर निकाला जाए। जो ये बाहरी लोग आए हैं इनको क्या किया जाए, देश से बाहर निकाला जाए।
देश से बाहर
इनका मेन मुद्दा जो होगा वो ये होगा। देखो यहाँ पर लिखा है आज़ादी के बाद जो मिजो, मिजोरम जो बनाए, वो मिजो पर्वत के नाम से ही बनाए। मिजो क्षेत्र को असम के भीतर ही एक स्वायत्त जिला बनाया दिया गया था। ये जितने आंदोलन करने वाले लोग थे ना, जितने भी ये आंदोलन करते थे, इन्हें क्या करते थे? स्वायत्तता दे देते थे कि ठीक है, तुम्हें अलग होना अलग मत हो, लेकिन तुम्हारे लिए हम क्या करते हैं, खास व्यवस्था कर देते हैं आपके लिए, ये क्षेत्र एक तरीके से अलग ही कर दिया। लेकिन आप हो किसमें? अभी इसी स्टेट में। आप हो किसमें अभी? इसी स्टेट में। आपने देखा मणिपुर को भी ऐसी स्वायत्त जिला बना दिया था असम के अंदर, ऐसे ही मिजोरम को भी ऐसे, मिजो के साथ भी ऐसे ही किया। और मिजो लोगों का मानना था, जो मिजोरम के जो लोग थे उन लोगों का मानना था कि वे कभी ब्रिटिश इंडिया का अंग रहे ही नहीं, इसलिए भारत संघ से उनका कोई रिश्ता नहीं है। मैंने आपको बताया था, इनका कहना था कि मिजोरम के, मिजोरम वाले जो लोग हैं, इनका कहना था हम कभी भारतीय संघ का हिस्सा ही नहीं थे, तो हम भारत के साथ क्यों रहे। 1959 में मिजो पर्वत इलाकों में एक भारी अकाल पड़ा, असम के साथ तो इसको जोड़ दिया गया, नहीं रहते, अब अकाल पड़ा, भाई अब मैं आपके साथ रह रहा हूँ तो आपकी जिम्मेदारी बनती है, जब मैं समस्या में हूँ तो आप मेरी मदद करो, आपकी समस्या होगी तो मैं मदद करूंगा। लेकिन क्या हुआ कि असम के सरकार ने असम के साथ है इस अकाल में कोई भी प्रबंध किया ही नहीं, नाकामयाब रही, और इस वजह से यहाँ के लोगों ने आंदोलन बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। इन लोगों को कहना था कि भाई क्या फ़ायदा हमारा असम के साथ रहकर, जब ये हमारे सूखे के समय में या जब हमें सरकार की ज़रूरत है, जब ये हमारी मदद ही नहीं कर रहे। इसीलिए हम देखते हैं कि यहाँ के जो लोग थे उन लोगों ने क्या किया, उनका गुस्सा भड़क गया और इन्होंने लाल डेंगा नामक एक नेता को, ये तस्वीर आप देख सकते हो, इसको अपना नेता मान लिया और इसके अगुवाई में ही जो मिजोरम का आंदोलन स्टार्ट करा दिया और इन्होंने एक अलग से संगठन बना लिया। ये संगठन क्या करेगा, मिजो नेशनल फ्रंट, मिजोरम राज्य की डिमांड कर रहा था। किस राज्य की डिमांड कर रहा था कि हमें तो असम के साथ बिल्कुल रहना ही नहीं है, हाँ, या तो देश से अलग करो या असम से अलग करो, डायरेक्टली दो ही इन्होंने ऑप्शन रखे थे।
अलग बनाओ मिजोरम।
1966 में क्या हुआ, मिजो नेशनल फ्रंट ने आज़ादी की मांग करते हुए सशस्त्र अभियान शुरू कर दिया, यानी सरकार के खिलाफ सैनिक लड़ाई कर दी। जनता गोरिल्ला वॉर कर रही थी। गोरिल्ला वॉर का मतलब होता है जो जंगलों में चुप चुप के लड़ाई की जाती है तो उसे गोरिल्ला वॉर कहते हैं। भारतीय सेना और मिजोरम के आंदोलन के जो विद्रोह करते थे उनके बीच में दो दशक तक लड़ाई शुरू हुई। जो मिजोरम का ये लाल डेंगा है, नेशनल मिजोरम मिजो नेशनल फ्रंट का जो नेता था, इसने क्या किया कि भाई मिजोरम छोड़ दिया, क्योंकि आपको पता है ये पूरा पर्वतीय इलाका है, तो ये कहाँ से वहां पर पूर्वी पाकिस्तान में चला गया। कहाँ चला गया? और वहीं से लोगों को कमांड देता था, आंदोलन ऐसा करो ऐसा करो, खुद भाग गया और वहीं से हिंसा करवा रहा है। हमारे बहुत सारे सैनिक भी मर रहे हैं, हमारे बहुत सारे सैनिक उस समय पाकिस्तान की सरकार ने हमें सपोर्ट कर रही थी, क्योंकि पाकिस्तान तो हमें बर्बाद करना चाहती है शुरू से ही। वो क्या करता था, पूर्वी पाकिस्तान में अपने ठिकाने बना लिए, जब भी, भी सरकार पकड़ने जाती थी वो वहां भाग, वहां भाग जाते थे। ठीक है, अब एक तरीके से आज के ज़माने में अगर कोई ऐसा करेगा तो उसे क्या कहोगे आप, आतंकवादी कहोगे, आतंकवादी। लेकिन आगे चल के देखना इसे इस राज्य का सीएम बनाते हैं, सीएम बनाते हैं सीएम। तो यहाँ पर देखो भारतीय सेना ने विद्रोह को कुचलने की बहुत ज्यादा कोशिश करी, लेकिन जंगलों में छुप छुप के वॉर होता था और जिस वजह से वो आंदोलन को दबा ही नहीं पा रहे थे। इस तरीके से आम जनता को भी बहुत ज़्यादा कष्ट उठाना पड़ा। एक बारी वायुसेना का भी इस्तेमाल किया गया, यानी एयर स्ट्राइक वगैरह जैसे होती है, वैसे इस्तेमाल किया भी गया, लेकिन बहुत ज़्यादा गुस्सा, क्योंकि पब्लिक को भी, अब फॉर एग्जांपल हमारे देश, हमारा क्षेत्र है, यहाँ पर आतंकवादी घुस गए तो आतंकवादी छुप के बैठ गए तो हमारे चारों तरफ़ क्या होगा, पुलिस, आर्मी, इस तरीके से लोग घूमेंगे, और इसमें क्या है, जो आम पब्लिक होगी उसको भी नुकसान हो सकता है, कहीं आतंकवादी का खुफिया वो मतलब खबर देने वाला तो नहीं है, हमें भी घर से बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा हमारा। तो इस तरीके से वहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा गुस्सा होने लगा, स्थानीय लोग भी सरकार से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई। और मैं बता दूं, सरकार बहुत कोशिश कर रही है आंदोलन को खत्म करने की, पर सरकार आंदोलन खत्म नहीं कर पाती। अंत में राजीव गांधी ने क्या किया, भारत सरकार की तरफ से बातचीत करने की कोशिश करी, बातचीत का सकारात्मक साधन पहुंचा। 1986 में राजीव गांधी और लाल डेंगा के बीच में एक समझौता हो गया। देखो, जो भारत को तोड़ने की कोशिश कर रहा है उसके बीच में समझौता हुआ, और इस समझौते में क्या किया, मिजोरम को एक नया राज्य बना दिया गया और उसे कुछ विशेष अधिकार भी दिए गए। मिजोरम, जो मिजोरम की थी मिजो नेशनल फ्रंट, इसे अलगाववादी संघर्ष छोड़ने के लिए कहा गया, वो कहा ठीक है हम छोड़ देंगे, और लाल डेंगा यहाँ का क्या बन गया, मुख्यमंत्री बन गया, मुख्यमंत्री बन गया। ये समझौता मिजोरम के इतिहास में एक निर्णायक मोड़ साबित होता है, और हम देखते हैं कि मिजोरम आज पूरे नॉर्थ ईस्ट में सबसे शांति प्रिय राज्यों में से एक है। अब हमें इस चैप्टर के अंदर एक असम के बारे में और एक नागालैंड के बारे में पढ़ना है, इसके बारे में पढ़ना है। इसके बाद में उत्तर पूर्व की समस्या खत्म हो जाएगी। मैं आज की क्लास से मैं इंश्योर करता हूँ कि शायद आपको मिजोरम की समस्या समझ में आ गई होगी, कैसे मिजोरम की समस्या बनी, पूरा डाउट क्लियर हो गया होगा। आपको लाल डेंगा के बारे में याद रखना है। अभी हमने ये जो बॉक्स है ये वाला हमने लाल डेंगा वाला भी नहीं पढ़ा है अभी, इसके बारे में भी पढ़ी देते हैं। चलो, लाल डेंगा कौन था, तो मिजो नेशनल फ्रंट का एक संस्थापक भी था, नेता भी था। 1958-59 में क्या किया इसने कि भाई अकाल के कारण विद्रोही बन गया। अकाल नहीं पड़ता तो ये विद्रोह करते नहीं, उन्हीं के साथ रहते। भारत सरकार के खिलाफ दो दशक तक सशक्त विद्रोह भी किया। आगे चलकर प्रधानमंत्री राजीव गांधी के बीच और इनके बीच में समझौता भी हुआ, और उसमें आप देखोगे इसको आगे चलकर मुख्यमंत्री बना दिया जाता है। मैं आपको एक और खतरनाक चीज दिखाऊं, देखो ये, ये कॉन्ट्रैक्ट है, ये क्या है, पूरा कॉन्ट्रैक्ट है। आप देखो ये लिखा है लाल डेंगा, ये कॉन्ट्रैक्ट है, ये सिग्नेचर किए हुए हैं, ये प्रेसिडेंट है किसका, मिजो नेशनल फ्रंट का, और इसमें डायरेक्टली लिखाया गया है जो सारी की सारी कंडीशन थी वो सारी की सारी इन्होंने अपनी लिख के दी थी, ठीक है। ये डेट उसी समय की है मेरे दोस्त जब ये समझौता हुआ था, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो डाउट था आपका, जो कॉन्सेप्ट था वो पूरा क्लियर हो गया। कल हम असम के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, कल की क्लास के अंदर हम उसको डिस्कस करेंगे।